1950 से लेकर 1970 तक बॉलिवुड पर राज करने वाली वहीदा रह्मान ने देवानंद से लेकर अमिता बच्चन तक के साथ काम किया और दमाम सूपर हिट फिल्म में दी वहीदा जितनी भोली भाली अपने किरदारों में नज़र आती थी रियल लाइफ में भी वो कुछ ऐसी ही थी वहीदा अपनी फिल्मों के लिए ड्रेस का चैन खूद करती थी आपको बता दे कि वहीदा रह्मान और देवानंद ने भी एक साथ कई फिल्मों में काम किया है लेकिन 1960 में आई फिल्म काला बजार की शूटिंग के दौरान वहीदा को कुछ ऐसा करना पड़ा था जिसके बारे में सोच कर उन्हें आज भी अफसोस होता है आप सभी जानते हैं कि देवानंद एक सीरियस फिल्म में करते यानि कि वो फिल्म को चलाने के लिए किसी फिल्मी लटको जटको का इस्तिमाल करना बिलकुल भी पसंद नहीं करते थे लेकिन जब ऐसी सिचुएशन आ जाती थी तो वो किसी तनाय का समझाता करना नहीं पसंद करते थे यही वज़ा है कि एक बार उन्होंने फिल्म की डिमांड के मुताबिक वहीदा रह्मान को कैमरे के सामने साड़ी उतारने पर मजबूर कर दिया इस बात को लेकर वहीदा रह्मान और देवानंद के बीच काफी जादा बहस भी हो गई थी लेकिन बजबूरन वहिदा रह्मान को देवानंद की बात माननी पड़ी दरसल फिल्म काला बजार में वहिदा रह्मान देवानंद की प्रेमिका की रोल में थी फिल्म स्क्रिप्ट के मुताबिक एक सीन में वहिदा रह्मान और देवानन्द पहाड़ों पर घूमने जाते हैं, जिस दोरान देवानन्द का पैर फिसल जाता है और वे नीचे लटक जाते हैं। सीन के मुताबिक वहिदा को अपनी साडी उतार कर उने बचाना होता है। कहना था कि अगर वाहिदा अपनी साड़ी से देवानंद को ऊपर खीचेंगी तो सीन में जाना जाएगी लेकिन वाहिदा इस सीन को करने को तयार नहीं थी इसके बाद देवानंद ने वाहिदा को अकेले में बुलाया और उन्हें समझाने लगी देवानंद ने कहा तुम जा वाहिदा सीन करने के लिए राजी हो गए लेकिन उनकी शर्त थी कि शूट करते समय वहां सिर्फ देवानन और वो रहें और कोई और नहीं बता दे कि वाहिदा रहमान ने अपने पूरे फिल्मिक करियर में पहली बार ऐसा सीन किया जिसका अफसोस उन्हें आज भी है वेल आपो क्या लगता है देवानन और कोट की धमकी देकर वाहिदा रहमान से ऐसा सीन करवाना सही था या गलत आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके इस दरूर बताएं साथ ही हिंदी सिनेमा जगत से जुड़ी ऐसी और दिल्चस्प बातों को जानने के ल झाले